साथियों, आज जब मैं आपके बीच आया हूँ, इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब, मेरा रदय पीडा से भड़ा हुआ है, क्रोध से भड़ा हुआ है, मनिपूर की जो घटना सामने आई है, किसी भी सब्वे समाज के लिए, ये शर्मसार करने वाली घटना है, पाप करने वाले, गुना करने वाले, कितने हैं, कौन हैं, वो अपनी जगा पे है, लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही हैं, एक सो चालिस करोर देश वाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है, मैं सभी मुख मंत्रियों से आगरे करता हूँ, कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें, खास करके हमारी माता और बेहनों की रक्षा के लिए, कठोर से कठोर कदम उठाएं, गटना चाहे राजस्तान की हो, जटना चाहे चत्तिश गड़ की हो, गटना चाहे मनिपूर की हो, इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में, किसी भी की राज्य सरकार में, राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके, कानून व्यवस्ता का महत्माएं, नारी का सम्मान, और मैं देरस वाज्यों को भिश्वाद दिलाना चाहता हूँ, किसी भी गुलेकार को बख्षा नहीं जाएगा, कानून अपनी पूरी शक्ती से, पूरी सक्ती से, एक के बाद एक कदम उठाएगा, मणिपूर की बेटियों के साथ जो हुआ है, इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है, मौन्सुन सत्र में आप सबका स्वागत है, सावन का पवित्र मास चल रहा है, और इस बार तो डबल सावन है, और इसलिए सावन की अवधि भी जड़ा ज़्यादा है, और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए, पवित्र कारियों के लिए बहात उत्तम माना जाता है, और आज जब लोगतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं, तो ये लोगतंत्र का मंदीर, ऐसे अनेक पवित्र कारियों करने के लिए, इस से बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है, मुझे विश्वास है, कि सभी मानिय सावसत मिल करके, इस सत्र का जनहित्म सरबाधिक उप्योग करेंगे, संसद की जो जिम्मेवारी हैं, और संसद में, हर संसद की जो जिम्मेवारी हैं, ऐसे अनेक कानूनों का बनाना, उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुती आवश्चक है, और चर्चा जितनी ज़्यादा होती हैं, उतना जनहित्में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं, सदन में जो माननी सांसद आते हैं, वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं, जनता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं, और इसलिए जब चर्चा होती हैं, तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं, वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं, और इसलिए चर्चा तो सम्र्द होती है निनने भी ससक्त होते हैं परणामकारी होते है और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मानने सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रुप से महत्वकाभी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे है वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए है हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेत्रूत्व कर रही है उच समय देटा प्रोटेक्शन बिल देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बिल है उसी प्रकारते नेश्नल रिसर्ट फाउंडेशन ये बिल नारेफ नई शिक्षानिती के संदर्व में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इस का उपयोग अनुसांसां तो अनुसांदान को बढ़ लेना इनोवेशन को बल देना रिसर्ट को बल देना और हमारी हुआ पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर करके आ रही हैं जन्विश्वास बिल कि सामान ने बानवी के परती भरोसा करना अने कानूनों को डिक्रिमिलेज करना इस मुहिम को आगे बढ़ाने वाला इस उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खत्म करने के लिए भी एक बिल में प्रावधान किया जा रहा है हमारे यहां सदियों से परंपरा रही है कि जब विबाद हो तो समवाद से सुल जाये जाए मिडियेशन की प्रंपर हमारे देश की बहुत सद्य पुरानी है उसको अब काणूनी आधार देते हुए मिडियेशन बिल लाने के दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उपयोग है जो अनेक विवादों से सामाने से सामाने मानवी से ले करके असामान्य संजोगों को भी मिल बैठकर के सुल जाने का एक मजबूत नीव बढ़ाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेडिकल के छात्रों के लिए एक नई विवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्ण बील इस बार इस सत्रमे संसज में आ रहे हैं तब ये जन हितके हैं ये युवा हितके हैं ये भारत के उजवल भविश्य के लिए हैं मुझे विश्वास है कि सदन में गंभीरता पूर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपूर्ण कदमों को आगे बढ़ाएंगे मुझे बढ़ाएंगे